दोस्तों, प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड जो भी एग्ज़ाम कराता है उनमें जो भी कैंडिडेट्स पार्टिसिपेट करते हैं उनका जो एंट्री एंड एग्जिट सिस्टम है, यानी कि जब पीईबी में आप एग्ज़ाम देने जाते हैं, पीईबी जो है आपको ऑथेंटिकेशन जो करता है वो थ्रू बायोमेट्रिक्स करता है। और बायोमेट्रिक्स आपका जो डेटा आपने आधार कार्ड बनवाते समय दिया हुआ है उससे आपका बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन होता है, जिसमें आपका फिंगर्स होते हैं, आपके थंब होता है, आपकी आइरिस होता है। तो इन ये जो बायोमेट्रिक्स हैं इनको जो आपका डेटा है आधार कार्ड में जो आपने दिया हुआ है उससे मैच किया जाता है और ऑथेंटिकेशन कंप्लीट होने पर ही आपको एंट्री दी जाती है। अभी रिसेंटली अगर हम देखें तो एमपी पुलिस कांस्टेबल एग्ज़ाम में कुछ लोगों को बायोमेट्रिक्स डेटा उनका मैच नहीं होने के कारण या उनका बायोमेट्रिक्स लॉक होने के कारण उनको प्रवेश नहीं दिया गया था। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको अच्छे से समझना है कि आपके बायोमेट्रिक्स अनलॉक क्या होता है, aadhar Unlock क्या होता है और बायोमेट्रिक्स अनलॉक क्या होता है। तो हम दोनों चीज़ों को विस्तार से समझेंगे, बहुत ही बारीकी से इस चीज़ को समझिएगा और कोई गलती मत करिएगा कि आप अनलॉक की जगह लॉक कर दें या आप आ, क्या कर रहे हैं उसको थोड़ा विस्तार से समझिएगा। और पहली चीज़ मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि अगर आपका ऑथेंटिकेशन हो पा रहा है, अगर आप कहीं पे फिंगर लगा रहे हैं और आपका फिंगर आ रहा है तो आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन समझने के लिए आप इस वीडियो को देख सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग uidai की वेबसाइट पर यहाँ पर चलेंगे और uidai की वेबसाइट पर आपको पूरी डिटेल्स मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ कि क्या होता है बायोमेट्रिक्स लॉक और अनलॉक और आधार लॉक और अनलॉक। तो दोस्तों पीईबी ने जो सर्विस बताई है, मतलब जो पीईबी ने कहा है कि आपको क्या करना है, उन्होंने बायोमेट्रिक्स को अनलॉक करने की बात कही है जो कि लगभग सभी के होते हैं। अगर किसी के नहीं हैं तो वो किस तरीके से चेक कर सकता है और किस तरीके से उनको अनलॉक कर सकता है वो मैं यहाँ पर आपको बताऊंगा। और दो चीज़ें हैं, दोनों को समझना है। एक होता है आधार लॉक अनलॉक और दूसरा होता है आपका बायोमेट्रिक्स लॉक और अनलॉक। तो यहाँ पर देखिए, हमने यहाँ पर इस फीचर को जानते हैं कि लॉक अनलॉक बायोमेट्रिक्स क्या होता है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि this feature will enable resident to lock and temporarily unlock their biometrics. तो यहाँ पर आ, मतलब रेसिडेंट जो भी है ना, निवासी जो भी है भारत का, उसको ये आ, फीचर जो है इनेबल करता है कि वो अपने बायोमेट्रिक्स को लॉक कर सकता है, अनलॉक कर सकता है। और ये जो है आपकी प्राइवेसी को मेंटेन करता है कि आपका जो बायोमेट्रिक्स डाटा है, आपका फिंगरप्रिंट एंड आइरिस वो लॉक हो जाएगा और आप जो है कभी भी कहीं भी ऑथेंटिकेशंस जो करते हैं वो नहीं हो पाएंगे। ठीक है, यहाँ पर लिखा हुआ है कि use, users of this feature are cautioned to use this facility with care to prevent denial of authentication services. तो यहाँ पर यह लिखा है कि कृपया सावधानी बरतें इस फीचर को यूज़ करते समय, क्योंकि अगर आप कहीं पर ऑथेंटिकेशन करवा रहे हैं तो ये जो है आपका डिनायल हो सकता है। तो इसलिए इसको आप तो बिल्कुल लॉक तो करें ही ना, ठीक है, ये इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अब हम दो, दोस्तों देख लेते हैं यहाँ पर कि आधार लॉक और अनलॉक सर्विस क्या है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आधार लॉक और अनलॉक सर्विस को यहाँ पर हम इस तरीके से समझ सकते हैं कि dear resident, after locking Aadhaar you will not be able to perform authentication using Aadhaar. तो यहाँ पर आप आधार नंबर से ऑथेंटिकेशन नहीं कर पाएंगे और आपको वर्चुअल आईडी की ज़रूरत पड़ेगी। However authentication may be performed using VID. Resident shall ensure that latest VID is with him in order to retrieve existing VID. Resident may send SMS to 1947. तो ये वी आई डी के ज़रिए आप कर पाएंगे अपने आधार को लॉक या अनलॉक, अपने आधार को लॉक या अनलॉक। तो यहाँ पर ये देखिए, आधार को लॉक या अनलॉक करने के लिए आपके पास वी आई डी की ज़रूरत होना चाहिए और आपको बायोमेट्रिक्स को लॉक या अनलॉक करने के लिए आपको यहाँ पर जो है अपना आधार नंबर से लॉगिन करना होगा। तो मैं आपको सलाह देता हूँ कि आप दोनों को ही अनलॉक करिएगा, लॉक किसी को भी मत करिएगा। सबसे पहले अगर आप चेक करना चाहते हैं तो आप जो है अपने आ, कहीं भी आप जो है फिंगर अपना लगवा के देख सकते हैं। अगर आपके फिंगर मैच हो रहे हैं, आपका ऑथेंटिकेशन हो रहा है, तो इसका मतलब है कि आपका आधार ऑलरेडी अनलॉक है, आपको कोई कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। जिन लोगों के साथ ये प्रॉब्लम है वो एक बार चेक करवा सकते हैं। चेक कराने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, आपको यहाँ पर जो है लॉक अनलॉक बायोमेट्रिक्स इस पर क्लिक करना है और लॉक अनलॉक बायोमेट्रिक्स पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर अपना आधार नंबर एंटर करना है, यहाँ पर कैप्चा एंटर करना है और सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना है। पर आप क्लिक करेंगे तो आपके पास एक ओटीपी जो अपने मोबाइल नंबर पर आएगा वो आपको यहाँ पर एंटर कर देना है। तो यहाँ पर मेरे पास ओटीपी आ चुका है, मैं उसको एंटर कर रहा हूँ। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सबमिट बटन पर क्लिक कर देना। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा बायोमेट्रिक्स अभी अनलॉक है। तो यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है लॉकिंग फीचर के बारे में। अगर आपका लॉक होगा तो अनलॉक करने का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं enable disable biometrics lock. Dear resident, biometrics locking feature is currently not enabled for your Aadhaar UID. By enabling this feature you will able You will able to lock and temporarily unlock your biometric authentication. तो यहाँ पर अगर आप इनेबल लॉकिंग फीचर कर देंगे तो आपका जो आधार का बायोमेट्रिक्स डेटा है वो लॉक हो जाएगा। इसको आपको नहीं करना है। अगर आपका पहले से आपका लॉक है तो उसको आप अनलॉक कर सकते हैं। उसका फीचर आपको यहाँ पर दिखेगा जब आपका अगर लॉक होगा तो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लॉकिंग फीचर यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है। अभी दोस्तों मैं इसको अपने ऐप के माध्यम से भी करके दिखाता हूँ, उसमें आप किस तरीके से कर सकते हैं। अगर आप अपने फ़ोन से करना चाहते हैं तो वो भी मैं आपको यहाँ पर करके दिखाता हूँ।
अपने फ़ोन से दोस्तों इस फीचर को यूज़ करने के लिए सबसे पहले एम आधार एप्लीकेशन को इंस्टॉल करें। तो दोस्तों ये ऐप डाउनलोड हो गया है, अब आपको इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपके सामने इस प्रकार का एक इंटरफेस दिखाई देगा। तो दोस्तों आपसे ये कुछ परमिशन मांगेगा, आपको अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद आपको इस प्रकार से स्किप करके गेस्ट स्टार्टेड पर और ये कॉन्सेंट पढ़ के इसको आई कॉन्सेंट कर देना है। और आई कॉन्सेंट करने के बाद आपको भाषा चुनना है। मैंने यहाँ पर इंग्लिश चुना है, कंटिन्यू करना है। यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर आपको एंटर करना है और मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद आपको नेक्स्ट कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने अपना मोबाइल नंबर एंटर कर दिया है। मैं नेक्स्ट की बटन पर क्लिक करता हूँ। इसके बाद दोस्तों आपको एक ओटीपी यहाँ पर दिखाई देगा, ओटीपी को आपको एंटर करना है। तो दोस्तों यहाँ पर ओटीपी एंटर कर दिया है। ओटीपी एंटर करने के बाद सबमिट पर क्लिक करना है। सबमिट पर क्लिक करेंगे, इसके बाद आपके सामने एक पूरा का पूरा डैशबोर्ड यहाँ पर दिखाई देगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं unique identification authority of India, यहाँ पर कई सारे ऑप्शंस आपको दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर आपको माई आधार पर क्लिक करना है। उसके पहले आपको एक यहाँ पर अपना पासवर्ड फिल करना होगा। हम वन टू थ्री टू ये पासवर्ड हम एंटर करते हैं। वन टू थ्री टू हमने ये पासवर्ड बना लिया है। इसके बाद आपको यहाँ पर अपना आधार नंबर और ये कैप्चा एंटर करके रिक्वेस्ट ओटीपी पर क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ पर आधार नंबर एंटर कर दिया है और यहाँ पर भी हमने जो कैप्चा कोड है उसको एंटर कर दिया है। हम यहाँ पर सेंड ओटीपी पर अब क्लिक करेंगे। दोस्तों हमारे आधार नंबर पर एक ओटीपी भेज दिया गया है, ओटीपी आ चुका है। हम यहाँ पर ओटीपी एंटर करते हैं और ओटीपी एंटर करने के बाद हम वेरीफाई पर क्लिक करते हैं। दोस्तों हमने ओटीपी यहाँ पर डाल लिया है। अब हम वेरीफाई पर क्लिक करेंगे। दोस्तों पूरी प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद इस तरीके से आपको आपका आधार कार्ड यहाँ पर दिखाई देगा और यहाँ पर आपको बायोमेट्रिक्स लॉक अनलॉक चेक करने के लिए मैं बताता हूँ आपको क्या करना है। दोस्तों जब आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पर दो ऑप्शन दिखाई देंगे, बायोमेट्रिक्स लॉक और आधार लॉक। तो यहाँ पर आपको देखिए ये लिखा हुआ है बायोमेट्रिक्स लॉक और नीचे लिखा हुआ है आधार लॉक। तो आपको यहाँ पर ये बायोमेट्रिक्स लॉक पर क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको लिखा हुआ है और बायोमेट्रिक्स इज करंटली अनलॉक्ड. बस ये आपको चेक करना है। अगर आपके बायोमेट्रिक्स करंटली अनलॉक हैं तो आपको कुछ भी दिक्कत नहीं है, आपको ये चेक करके छोड़ देना है, वापस आ जाना है, ऐप को क्लोज कर।